सब्सक्राइब किजिए जिकेफेक्ट्स चैनल को और बेल आइकोन दबाई लेटेस्ट अपडेट्स पने के लिए नमस्कार दोस्तो मैं हूँ एडी चलिए आज का वीडियो शुरू करते है दोस्तो आपने अक्सर फिल्मों में देखा होगा कि कोई कटर आतगमादी या कोई ऐसासिन अगर पकड़ा जाता है तो वो एक चीनी जैसा सफेद पाउडर को निगल के अपनी जान दे देता है ये चीनी जैसा सफेद पाउडर और कुछ नहीं बलकि पोटासियम साइनाइड है और इसको खाने के मींटों के अंदर प्राप्त होती है निश्चब्द और ठंडा मृत्यू पोटासियम साइनाइड एक बहुत जहरीला साबस्टेंस है इसका जरा सी डोजी हमें इम्रित्यू के मुह में धाकेल सकता है इसका स्वाद कुछ हद तक अलमोंड की तरह है लेकिन सबको इसका स्वाद का पता नहीं चलता है गोल्ड इनलास्ट्री में गोल्ड की सुद्धिकरन करने में इलेक्ट्रोप्लेटिंग करने में और औरगैनिक सिंथेसिस करने में KCN ये potassium cyanide का यूज होता है हर यार लगबग 50,000 टन potassium cyanide का उत्पादन किया जाता है potassium cyanide directly कोई zehrila effect नहीं दिखाता है इस से hydrogen cyanide gas बनता है और वही सबसे घातक है साइनाइट का बीच क्रिया को हिस्टो टॉक्सिक हाइपोक्सिया बोला जाता है इस जहर से हमारे शरीर के सेल का रेस्पिरेशन बंध हो जाता है ये शरीर का सेल को सकती उत्पादन बंध हो जाने के कारण ब्लड से ऑक्सिजन लेने का खमता खतम हो जाता है और victim का body लाल रंकत दिखने लगता है सांस के साथ अगर hydrogen cyanide चला जाए तो पहले सरदर्द फिर eyesight blood हो जाता है सांस लेने में दिक्कत होता है और धिरे धिरे दिल काम करना बंद कर देता है ऐसे condition में victim बेहोस हो जाता है फिर कुमा में चला जाता है और आखिर मृत्यू को प्राप्त कर लेता है क्या आपको मालूब है हमारी रोज मर्रा के खाना का कुछ-कुछ आइटेम में बहुत minor मात्रा का cyanide होता है जैसे elemond, apricot, carnel, seo और संत्रा के बीज में बहुत ही कम मात्रा में cyanide पाया जाता है अगर लंबे टाइम तक ये सब खाना का सेवन किया जाए तो cyanide का जहर अपना असर दिखाना सुरू कर देता है शरीर के अंग को पेरलाइज करने के साथ-साथ लेडिस का मिस्केरेज तक हो सकता है दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सबस्क्राइब कर दीजिए और बगल में बेल आइकोन को जरूर दवाएगा धन्यवाद